जय जय श्री राम, जय शिवाजी।
महाराष्ट्र में दो फेज के चुनाव के बाद तीसरे फेज में चुनावी प्रचार का स्पीड बढ़ गया। सभी पार्टियों ने जोर लगा दिया है। amit shah ने रत्नागिरि की धरती से सीधे Uddhav Thackeray पर हमला बोल दिया। उन्होंने उद्धव को नकली शिवसेना का अध्यक्ष बताया।
कि आज क्या ये नकली सेना के अध्यक्ष Uddhav Thackeray वीर सावरकर जी का नाम अपने भाषण में लेने का हिम्मत कर सकते हैं क्या? बोलिए, कर सकते हैं क्या? अगर सावरकर का नाम लेने से शर्म आती है तो काय की शिवसेना के अध्यक्ष हो उद्धव जी, आप नकली शिवसेना चला रहे हो, असली शिवसेना एकनाथ शिंदे के साथ।
हिंदुत्व के मुद्दे पर amit shah ने उद्धव को घेरा तो वहीं शरद पवार से पुरानी बही खाता का हिसाब मांगा। पूछा, महाराष्ट्र की चीनी मिलें क्यों बंद हुई?
आज मैं यहां आया हूं तब पवार साहब को कोऑपरेटिव मूवमेंट के लिए भी सवाल करना चाहता हूं। आज महाराष्ट्र में 202 चीनी मिलें थी, पवार साहब जवाब दो, क्यों 101 ही बची है, क्यों बंद गई? 10 साल आप कृषि और कोऑपरेटिव के मंत्री थे, आपने क्या किया?
महाराष्ट्र में लोकसभा की 48 सीटों पर 5 फेज में मतदान हो रहे हैं। 19 अप्रैल को पहले फेज में 5 सीटों पर मतदान हुआ, जबकि 26 अप्रैल को 8 सीटों पर वोटिंग हुई। वहीं अब 7 मई को 11 सीटों पर और 13 मई को 11 सीटों पर वोटिंग है। वहीं 20 मई को 13 सीटों पर वोटिंग होनी है। बाकी बचे 3 फेज में बीजेपी ने पूरी ताकत झोंक दी है, इसलिए amit shah के रडार पर कांग्रेस भी रही।
आए दिन पाकिस्तान के देखो सांगली वालों, कमल पर बटन तो दबाना, मगर इतने गुस्से से दबाना कि बटन सांगली में दबे और करंट इटली में जाकर लगे।
दरअसल महाराष्ट्र में लोकसभा की 48 सीटें हैं। एनडीए की तरफ से बीजेपी 28 सीटों पर चुनाव लड़ रही है, तो वहीं शिवसेना 15, एनसीपी 4 और आरएसपीएस 1 सीट पर मैदान में है। वहीं महाविकास अघाड़ी की तरह शिवसेना यानी उद्धव बाला साहब ठाकरे 21 सीट, कांग्रेस 17 सीट और शरद पवार वाली एनसीपी 10 सीटों पर ताल ठोक रही है। कांग्रेस के लिए इस बार के चुनाव में करो या मरो की स्थिति है, लिहाजा राहुल गांधी लगातार बीजेपी और पीएम मोदी पर हमलावर है। पुणे की रैली में उन्होंने जमकर निशाना साधा। चुनावी प्रचार के बीच मुंबई उत्तर मध्य लोकसभा सीट से बीजेपी उम्मीदवार उज्ज्वल निकम ने पर्चा भरा। उज्ज्वल निकम मुंबई आतंकी हमले जैसे कई हाई प्रोफाइल केस में सरकारी वकील के तौर पर अदालत में सरकार का पक्ष रख चुके हैं। आज तक ब्यूरो।